हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोगों ने बहुत अच्छे से 2021 का स्वागत किया होगा। आप सभी लोगों को मेरी तरफ से न्यू ईयर की ढेर सारी शुभकामनाएं। दुआ करते हैं 2021 आपके सपनों को साकार करने वाला साबित हो। आप सभी लोग जिस भी फील्ड में जाएं, निश्चित ही सफलता आप लोगों के कदम चूमे। आप और आपका परिवार सदैव स्वस्थ बने रहें। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं सिर्फ आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि दो मिनट इस वीडियो को प्लीज़ देखिएगा। थोड़ी खुशी की बात है हमारे लिए भी, आप लोगों के लिए भी, तो प्लीज़ इस वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। शुरू के दो मिनट प्लीज़ देखिएगा। बात अगर अपने इस चैनल की स्टार्ट करें तो इसको स्टार्ट किए हुए मात्र एक महीना ही हुआ है, बल्कि उसमें भी एक दो दिन बाकी है, अभी एक महीना नहीं हुआ है। और अपने इस चैनल पे 700 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। मैं ईमानदारी से आप लोगों को बताना चाहूँगा कि इतने पॉजिटिव रिस्पॉन्स की उम्मीद मैंने कभी नहीं की थी, क्योंकि ये जो काम मैंने शुरू किया था चैनल पे, बहुत सारे ऐसे इन्फॉर्मेटिव चैनल थे जो इस तरीके की वीडियो बनाते हैं और दिन में भी दस दस वीडियो बना देते, तो कंपटीशन बहुत टफ है। लेकिन जो मेरी सोच थी वो पहले दिन से इतनी क्लियर थी कि मेरी वीडियो पे चाहे व्यूज़ ना आए, चैनल पे सब्सक्राइब ना आए, लेकिन हमारी वीडियो कभी आप लोगों को गुमराह करने वाली नहीं होगी। हमारी वीडियो को देखकर आप लोगों को कभी ऐसा नहीं लगना चाहिए कि हमारा टाइम वेस्ट हो गया है। तो सच्चाई पर आधारित जो न्यूज़ थी हम लोगों ने आप लोगों को वही बताई और सच में आप लोगों से हमें बहुत प्यार मिला। आगे भी मैं आप लोगों को यही आश्वासन दिलाना चाहता हूँ कि हम जो भी वीडियो डालेंगे वो आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण होगी और आपका जानना उसके लिए उतना ही ज़रूरी होगा। उतनी बड़ी कोई अचीवमेंट नहीं है, नया साल था तो सोचा आप लोगों को बता दें। उम्मीद से बढ़ के हुआ, जो मैं सोच रहा था उससे ज़्यादा हमें सब्सक्राइबर मिले, उससे ज़्यादा हमें व्यूज़ मिले वीडियो पे, क्योंकि हमारी वीडियो में दी गई जानकारी हमने बहुत ही सच्चाई और ईमानदारी के साथ आप लोगों के सामने रखी थी। तो जो हमारे इस छोटे से यूट्यूब परिवार के सदस्य हैं उन लोगों को मैं धन्यवाद देना चाहूँगा। आप लोगों ने बहुत साथ दिया है हमारा और आगे भी आप लोग ऐसे ही हमारा साथ दें। जो इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उन लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को पूरा देखिए। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आप लोगों को अच्छी लगती है, आप उससे संतुष्ट होते हैं तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करें। और आप लोगों को ऐसा लगता है कि हम सही दिशा में काम कर रहे हैं और सच्चाई के साथ काम कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बस प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, आप लोगों के साथ की हमें बहुत ज़रूरत है। अब बात करते हैं पटवारी भर्ती परीक्षा 2020-21 की। इस भर्ती में क्या-क्या घटनाएं घटित हुई, किस प्रकार परीक्षा तिथियों को पहले आगे बढ़ाया गया, फिर वापस लिया गया और अब स्थगित कर दिया गया है, इन बातों का आप सभी को अच्छे से मालूम है। लेकिन अब आगे क्या होगा ये सवाल हर किसी का है। हर कोई ये जानना चाहता है कि आगे अब परीक्षा कब होगी, क्या शेड्यूल रहेगा, इसके बारे में किसी प्रकार की कोई जानकारी नहीं है। जब इस परीक्षा तिथियां आई थी, जब इस एग्ज़ाम के लिए जो 10 जनवरी की डेट है, तो स्टूडेंट्स दो भागों में बट गए थे। एक ऐसे लोग थे जो ये चाहते थे कि एग्ज़ाम डेट को वापस पोस्टपोन किया जाए, यानी कि 28 फरवरी को ही एग्ज़ाम करवाया जाए, क्योंकि उनके पास पर्याप्त समय नहीं था। दूसरी तरफ ऐसे स्टूडेंट्स थे जिन्होंने अच्छी तैयारी कर रखी थी, वो जो अपना एम पटवार को ही लेके चल रहे थे, वो ये चाह रहे थे कि अब विभाग ने अगर प्रीपोन की है डेट तो उसी डेट को लेने देते हैं, उसमें कोई उनको कोई किसी प्रकार की दिक्कत नहीं थी।
जो छात्र इस चीज़ का विरोध कर रहे थे उन लोगों ने कई प्रकार के आंदोलन भी किए थे, धरने भी दिए थे, लेकिन जिस समय ये सब आंदोलन वगैरह चल रहा था, बोर्ड और सरकार ने किसी भी तरह की कोई रुचि नहीं दिखाई थी इन परीक्षा तिथियों को आगे बढ़ाने के लेकर। उन्होंने तो अपनी तरफ से लगभग ऐसा लग रहा था कि ठान लिया कि एग्ज़ाम 10 जनवरी को ही करवाना है, बल्कि उन्होंने परीक्षा तिथियों के निर्धारण के साथ साथ यह भी बता दिया था कि किसका पेपर कब होगा। लेकिन अचानक एक न्यूज़ आती है जहां बोर्ड मंगलवार को यह तैयारियां कर रहा था कि एडमिट कार्ड के संदर्भ में अपन को सूचनाएं डालनी है, वहीं अचानक यह न्यूज़ आती है कि प्रशासनिक कारण जो प्रशासनिक कारणों की वजह से परीक्षा तिथियां स्थगित कर दी गई है। फिर वही चीज़ दोनों तरफ के छात्र जो लोग ये चाहते थे कि एग्ज़ाम पोस्टपोन हो जाए, वो काफ़ी खुश हो रहे थे क्योंकि उनके हिसाब से उनको परीक्षा की तैयारियों करने के लिए काफ़ी समय मिल गया था। अपन उनको गलत भी नहीं कह सकते हैं, वो अपनी जगह बहुत सही भी थे क्योंकि उनको इस चीज़ के लिए टाइम नहीं मिला था। दिल्ली पुलिस हुई, रेलवेज़ हुई, राजस्थान पुलिस हुई, अलग अलग तरीके की वो तैयारियां कर रहे थे, तो उनके पास टाइम नहीं था इस चीज़ को लेकर, तो वो खुश थे क्योंकि अब उनको टाइम मिल चुका था। दूसरी तरफ वो स्टूडेंट थे जो काफ़ी समय से तैयारी कर रहे थे पटवारी को लेकर, उनका एक ही एम था कि हमें पटवारी क्लियर करना है। लगभग उन्होंने अपना सारा सिलेबस कवर कर लिया था और 10 तारीख के हिसाब से ही वो अपनी तैयारियां कर रहे थे। तो उनके लिए थोड़ी बैड न्यूज़ ये कह सकते हैं क्योंकि अब उनको काफ़ी समय का इंतज़ार करना पड़ेगा, उनके लिए काफ़ी लंबी चली गई है वैकेंसियाँ, तो उनके लिए निराशपूर्ण होने वाली ये चीज़ थी। लेकिन निराशा होने की ज़रूरत मेरे हिसाब से नहीं है क्योंकि बोर्ड का निर्णय आ चुका है, यानी कि परीक्षा तिथियां तो स्थगित हो चुकी है, इसमें तो कोई संशय है ही नहीं। तो उन लोगों को अपना संयम बनाए रखना चाहिए और जिस हिसाब से, जिस फ्लो से वो तैयारी कर रहे थे उसको जारी रखना चाहिए। सभी का जो कॉमन प्रश्न है अभी की स्थिति में, सवाल है, वो यही है कि परीक्षाएं कब होगी, क्योंकि बोर्ड ने जो अपना लेटर जारी किया था, बोर्ड ने सिर्फ उसमें यही बताया था कि परीक्षा जो तिथियां हैं उनको हम स्थगित कर रहे हैं प्रशासनिक कारणों की वजह से, लेकिन उन्होंने उसके बारे में आगे की कोई जानकारी नहीं दी कि हम आगे कब करवाएंगे, क्या नहीं करवाएंगे। तो अब हर कोई यही जानना चाहता है कि पेपर कब होंगे। अब अगर परीक्षा तिथियों के स्थगित होने के बारे में बात करें तो काफ़ी तरह की बातें सामने आ रही है, जिसके अंदर कुछ का मानना ये है कि जेई परीक्षा में हुई गड़बड़ी गफलाबाजी के बाद में बोर्ड इन सब चीज़ों से बचना चाहता है, इसके लिए अभी परीक्षा तिथियों को स्थगित कर दिया गया है। कुछ का मानना है जो छात्र आंदोलन कर रहे थे कि तिथियों को आगे बढ़ाया जाए क्योंकि उनको समय नहीं मिल पाया है तैयारी करने के लिए, तो उनकी बात मानी गई है। कुछ लोग यह भी कह रहे हैं कि जो प्राइवेट कोचिंगें हैं उनका सरकार पर दबाव है, कोरोना के कारण जिस हिसाब से वो बंद रही थी उनकी आर्थिक स्थिति बहुत ही ख़राब है, वहाँ पर भी बहुत ही उस कारण से भी बहुत लोग बेरोज़गार हो गए थे, तो वहाँ पे भी स्थिति ख़राब होने के कारण अब उन लोगों का दबाव सरकार पे है, प्राइवेट कोचिंग संस्थानों का, जो बड़े बड़े कोचिंग संस्थान हैं उनका, जिसके कारण सरकार ने ये डिसीजन लिया है, बोर्ड ने ये डिसीजन लिया है कि परीक्षा तिथियों को आगे बढ़ाया जाना चाहिए। इन सब के बारे में अगर देखें गौर से तो जेई की जो भर्ती परीक्षा हुई थी उसके अंदर जो धांधली सामने आई है, उसके बाद में जेई का जो पेपर है वो उसको रद्द करने की बातचीत साम हो रही है। उसके अलावा छात्र आंदोलन की अगर बात देखें तो जब छात्र ये आंदोलन कर रहे थे, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया, उसी वक्त अगर बोर्ड रोल नंबर जारी आपके एडमिट कार्ड के बारे में जानकारी डाल देता है कि कब एग्ज़ाम डेट के बारे में जानकारी डाल देता है कि कब आपके एग्ज़ाम होंगे, किस हिसाब के एग्ज़ाम होंगे, तो आप उस हिसाब से देख सकते हैं कि उन्होंने छात्रों के आंदोलन को किस प्रकार से लिया होगा।
ठीक है, दूसरी तरफ अगर कोचिंगों की तरफ देखें तो ये चीज़ थोड़ा हो सकता है ऐसा किया होगा। आप लोगों को क्या लगता है इस बारे में कि क्या सच में ऐसा सरकार ने किया होगा, प्राइवेट कोचिंग संस्थानों के दबाव में आके सरकार ने परीक्षा तिथियों को स्थगित किया होगा? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। इसके अलावा अब अगर अपन बात करें एग्ज़ाम डेट के बारे में, तो एग्ज़ाम ये आप लोग तय मान के चलिए कि फरवरी तक तो आपका एग्ज़ाम किसी भी हालत में नहीं होगा। अगर बोर्ड को फरवरी में करवाना होता तो जो छात्र आंदोलन कर रहे थे उनकी बात को वो मान सकते थे, फरवरी में करवा सकते थे एग्ज़ाम, लेकिन उन्होंने नहीं करवाए। अब अगर सरकार की मंशा ये है कि इस एग्ज़ाम को लंबा खींचना है आगे, यानी कि इसकी परीक्षा नहीं करवानी है, तो अगर सरकार ने मार्च कैसे ना कैसे करके निकाल दिया, क्योंकि मार्च ही एक ऐसा महीना है जहां आपके एग्ज़ाम होने के बहुत ही माइनर चांसेस बनते हैं। अगर सरकार ये सोच रही है कि अब इस भर्ती को आगे तक खींचेंगे, तो अगर मार्च को सरकार ने निकाल दिया तो फिर आप छः महीने तक भूल जाइए कि पटवारी की भर्ती कराई जाएगी, क्योंकि अप्रैल के अंदर आप सभी लोगों को पता है कि राजस्थान की सबसे बड़ी भर्ती रीट की भर्ती का एग्ज़ाम करवाना है सरकार को, तो वहाँ पर आप लोगों की पटवारी की वैकेंसी नहीं हो सकती। उसके बाद में अगर अपन देखें तो अप्रैल के बाद में मई आएगी, तो मई में माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जो राजस्थान का अपना है उसके बच्चों का पेपर लगने वाले हैं, वहाँ पे भी आप लोगों के एग्ज़ाम नहीं हो पाएंगे। तो जून में जाके फिर आप लोगों के एग्ज़ाम होने के चांसेस बनते हैं। वहाँ से अब सरकार फिर किस हिसाब से एग्ज़ाम करवाती है वो बातें हो सकती है। बाकी मैं मुझे तो कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा है कि अब आप लोगों के जून से पहले एग्ज़ाम होंगे। बाकी जो जिस प्रकार से राजस्थान अधीनस्थ बोर्ड ने जो परीक्षा तिथियों को स्थगित करने का सरप्राइज़ दिया है, उस हिसाब से अगर कोई नोटिस निकाल दे तो कुछ चांस है कि मार्च में आप लोगों का एग्ज़ाम हो सकता है, उससे पहले नहीं होगा। और जहां तक पूरी पूरी संभावनाएं बन रही है, जून के बाद में या जून के अंदर ही आप लोगों के एग्ज़ाम होंगे, उससे पहले एग्ज़ाम नहीं है। तो जिन लोगों की तैयारी अच्छी थी वो अपनी तैयारी को और अच्छा करें। निश्चित तौर पे उन लोगों में से कुछ में ऐसा नुकसान हो सकता है कि जिन लोगों ने बहुत अच्छे से तैयारी की थी वो अपना रिदम खो बैठेंगे। छः महीने का गैप बहुत लंबा होता है, इसके बीच में आप लोगों का ध्यान निश्चित तौर पर भटक सकता है। तो उन लोगों से मेरी यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ फोकस्ड रहिए अपनी स्टडी को लेकर, और तो अभी तक जो तैयारी आप लोगों की चल रही थी कुछ समय के लिए इसको और चला के रखिए। निश्चित तौर पर आप लोगों के एग्ज़ाम होंगे। और जिन लोगों को ये था कि हमको टाइम नहीं मिला एग्ज़ाम के लिए, तो अब आप लोगों को पूरा टाइम मिल चुका है। आप लोग अच्छे से अपनी तैयारी कीजिए और पेपर के अंदर अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश कीजिए। इसके साथ वीडियो को ख़त्म करते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए और हमारे इस छोटे से यूट्यूब परिवार के साथ जुड़िए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए। हमारी वीडियो को अंत, अंत तक देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो आज थोड़ी लंबी होगी, फिर भी आप लोग अंत तक बने रहे, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।
और अधिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगली वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाकर वीडियो को लाइक करना ना भूलें।